Fino payment bank का हम savings account open करेंगे। यहाँ पे मेरा बैलेंस देख सकते हो और इस तरह से यहाँ पे बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट डिवाइस को कनेक्ट कर लेना है। कनेक्ट करने के बाद इसमें पहले से Fino payment bank का savings account का कॉम्बो किट इस तरह से ये किट को ऑर्डर करके रखना होगा और यहाँ पे न्यू मोबाइल नंबर को हम एंटर कर देंगे। एंटर करने के बाद यहाँ पे हम सर्च कर लेंगे। इस तरह से fino का merchant id और CSP आईडी इस तरह से savings account open कर सकते हैं। यहाँ पे न्यू मोबाइल नंबर हमने दे दिया है और ओपन अकाउंट का ऑप्शन होगा, यहाँ पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद download application setting please wait करके ये कंप्लीट होने के बाद यहाँ से Fino payment bank का savings account और करेंट अकाउंट भी ओपन करना है तो कर सकते हैं। यहाँ पे हम savings account को ओपन करके हम दिखाएंगे। तो ये डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है। कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर देखिए दोबारा से हम यहाँ पे ओपन अकाउंट पे क्लिक कर लिया है। क्लिक करने के बाद इस तरह से यहाँ पर देख सकते हैं भविष्य savings account पे हमने क्लिक कर लिया है और यहाँ पर देख सकते हैं इसमें येस रहने देना है और यहाँ पे कॉम्बो प्लेटिनियम को सिलेक्ट करने के बाद अदर सेटिंग अगर करना है तो येस, नहीं तो नो करके और इसमें यहाँ पे कोई सा भी एक प्रोमो कोड देने के बाद यहाँ पे ई के वाई सी पे हम क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे customer का आधार कार्ड नंबर को हम इसमें टाइप कर लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से हमने customer का आधार कार्ड नंबर को टाइप कर लिया है। टाइप करने के बाद इस तरह से बॉक्स को सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद इस तरह से फिंगर को हम स्कैन कर लेंगे। यहाँ पे टच करने के बाद इसमें लाइट जलेगा। दोबारा से हम इसमें टाइप कर देंगे। इस तरह से क्लिक करने के बाद यहाँ पे customer का फिंगर को स्कैन कर लेना है। हमने यहाँ पर देखिए फिंगर ले लिया है, कैप्चर कर लिया है और यहाँ पर देख सकते हो ऑटोमेटिक आधार कार्ड से पूरा डिटेल ले लेगा। लेने के बाद यहाँ पे मदर्स का नाम हम टाइप कर देंगे। इसमें customer का मदर्स का नाम हमने टाइप कर लिया है। इसमें हम customer का मदर का नेम देने के बाद यहाँ पे ऑक्यूपेशन टाइप सिलेक्ट कर लेंगे, सेल्फ एम्प्लॉय, और यहाँ पे हाईएस्ट एजुकेशन इसमें टाइप कर लेंगे। यहाँ पे अंडर ग्रेजुएट को हम सिलेक्ट कर लेंगे इस तरह से। और यहाँ पे आधार कार्ड का जो एड्रेस है वही हम इसमें टिक कर लिया है। टिक करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे हम क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आधार का ऑथेंटिकेशन कर लेंगे। इस तरह से कंप्लीट customer का फिंगरप्रिंट स्कैन कर लेंगे। इस तरह से स्कैन करने के बाद यहाँ पे सबमिट बटन पे हम क्लिक कर लेंगे। इस तरह से आधार ऑथेंटिकेशन फिंगरप्रिंट हमने ले लिया है और यहाँ पे इनकम स्लैब यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेंगे, customer कितना इनकम करते हैं।
यहाँ पे हमने टाइप कर लिया है। इस तरह से यहाँ पर देख सकते हैं तीन से पाँच लाख का अगर सिलेक्ट करते हैं यहाँ पे पैन कार्ड देना होगा और यहाँ पे एक से दो लाख का करते हैं तो यहाँ पे पैन कार्ड नहीं देना होगा। यहाँ पे फॉर्म सिक्सटी को बार लेंगे, इसमें पैन कार्ड बिना पैन कार्ड का हम savings account open कर लेंगे। यहाँ पर नो पे क्लिक कर लेना है टैक्स डिटेल पे और यहाँ पे एग्रीकल्चर इनकम और यहाँ पे अदर्स एग्री एग्रीकल्चर इनकम पे यहाँ पे कुछ टाइप कर लेना है। यहाँ पे एक साल में कितना इनकम करते हैं वो टाइप कर लेना है। इसमें हमने यहाँ पे दे दिया है customer के हिसाब से यहाँ पे एनुअल इनकम और एग्रीकल्चर इनकम यहाँ पे टाइप कर लेना है। टाइप करने के बाद यहाँ पे ओके पे हमने क्लिक कर लिया है। इस तरह से फॉर्म सिक्सटी को कंप्लीट हमने कर लिया है। अगर पैन कार्ड से करना है तो कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं फाटका डिक्लेरेशन, इसमें यहाँ पर देख सकते हैं फाटका डिक्लेरेशन पे क्लिक कर लेना है। बॉक्स को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं I am tax resident of India पे क्लिक कर लेना है। बॉक्स को सिलेक्ट करने के बाद I accept पे क्लिक कर लेना है। इस तरह से फाटका डिक्लेरेशन भी कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे नॉमिनो का नाम, नॉमिनो का डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पे नॉमिनो का यहाँ पर इस तरह से डेट ऑफ बर्थ को टाइप कर लेना है। यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से टाइप कर लेना है। इस तरह से ईयर वगैरह देखिए और यहाँ पे ब्रदर सिस्टर कौन सा रिलेशन है वो टाइप कर लेना है। यहाँ पे हमने नॉमिनो का नाम दिया है और यहाँ पे नॉमिनो का सेम ही एड्रेस है और यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे कुछ टाइप कर लेना है। यहाँ पे फैमिली में कितना है और फैमिली का यहाँ पे कितना मंथली इनकम है वो यहाँ पे टोटली मंथली इनकम यहाँ पे टाइप करने के बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे इंस्टा किट नंबर को टाइप करना होगा। यहाँ पे किट नंबर को हम टाइप कर देंगे। Fino payment bank का savings account कॉम्बो किट, इस तरह से यहाँ पे किट नंबर का यहाँ पर देख सकते हैं। इस तरह से ये किट नंबर यहाँ पर देख सकते हैं। स्कैन करना है तो स्कैन भी कर सकते हैं और खुद से टाइप करना है तो खुद से भी टाइप करके यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पे हम खुद से ही टाइप करके यहाँ पर दे देंगे। इस तरह से नंबर को हम टाइप कर देंगे कॉम्बो किट नंबर को। यहाँ पर देख सकते हैं हमने कॉम्बो किट नंबर को टाइप कर लिया है। टाइप करने के बाद यहाँ पर देखिए combo kit number generation successful हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से कॉम्बो किट सक्सेसफुल हो जाएगा जनरेशन। और इस तरह से यहाँ पे 500 का पेमेंट कटेगा। इसमें 500 का पेमेंट कटने के बाद ये savings account open हो जाएगा Fino payment bank का। यहाँ पर नेक्स्ट बटन पे हम क्लिक कर लेंगे। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं इनेबल डिसेबल एपीएस, यहाँ पर देख सकते हैं इसमें एपीएस से अगर पैसे वगैरह उठाना है, यहाँ पे एक्टिव करना है तो यहाँ पे इसको ऑन करके यहाँ पे फिंगर को लगा लेना है। ये बाद में भी हम ऐड कर सकते हैं, मतलब लिंक कर सकते हैं। और यहाँ पे ये दोनों बॉक्स को इस तरह से सिलेक्ट करके यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे हम क्लिक कर लेंगे। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोबारा से आधार ऑथेंटिकेशन कैप्चर फिंगरप्रिंट करना होगा। इस तरह से हमने customer का फिंगरप्रिंट लेने के बाद यहाँ पे रजिस्टर मोबाइल नंबर पे यहाँ पे ओटीपी जाएगा। हमने फर्स्ट टाइम जो mobile number new mobile number type करके सर्च किया है उसी मोबाइल नंबर पे ओटीपी चला जाएगा। ओटीपी को यहाँ पे हम टाइप कर लेंगे। चार डिजिट का ओटीपी होगा। इसमें हम चार डिजिट का ओटीपी को देने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद इस तरह से नेक्स्ट बटन पे हमने क्लिक कर लिया है और इस तरह से यहाँ पर देख सकते हैं account open सक्सेसफुल हो चुका है। और इस तरह से fino payment bank का merchant C S P I D लेके बी सी I D लेके इस तरह से इंस्टेंट account open करके दे सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं छब्बीस घंटे के अंदर अंदर ये account एक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं हमने सक्सेसफुली fino payment bank का savings account और करंट account open कर लिया है। Account नंबर, customer आईडी और इनिशियल फंडिंग और इस तरह से फिनिश बटन पे हमने क्लिक कर लिया है। हमने सक्सेसफुल account open कर लिया है fino payment bank का merchant C S P I D से आईडी लेकर और यहाँ पे न्यू मोबाइल नंबर डाल के सर से यहाँ पर देख सकते हैं मेरा बैलेंस भी काट चुका है फाइव हंड्रेड रुपीज़। और इस तरह से पूरा सर्विस है। यहाँ पर देख सकते हैं fino payment bank का सी एस पी I D लेके और इस तरह से merchant id लेके account open कर सकते हैं। account हिस्ट्री में आने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करने के बाद इस तरह से इनिशियल फंडिंग काट चुका है फाइव हंड्रेड रुपीज़। और इसी तरह video देखने के लिए चैनल को ज़रूर सभी लोग सब्सक्राइब करके रखना है।